दोस्तों, क्या आप भी अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को भूल गए हैं? अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को पता करना चाहते हैं, अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को देखना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को दो तरीका बताऊंगा जिससे दोस्तों आप बहुत ही आसान तरीके से अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को देख सकते हैं और पता कर सकते हैं। दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों के साथ आजकल ये प्रॉब्लम आ रही है कि वो फेसबुक अकाउंट बनाते समय जो पासवर्ड रखा था, जो पासवर्ड बनाया था, वो पासवर्ड वो भूल जाते हैं और बाद में अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं। तो कैसे दोस्तों आप अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को देख सकते हैं, पता कर सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताने वाला हूं। तो अगर आप भी अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को पता करना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को दो तरीका बताऊंगा। आप इन दोनों में से किसी भी तरीके से अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को बहुत ही इजीली पता कर सकते हैं। अगर पहला तरीका आपके लिए काम नहीं करता है तो दूसरा तरीका हंड्रेड परसेंट आपके लिए काम करेगा और दूसरे तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को पता कर सकते हैं, फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को देख सकते हैं। उससे पहले दोस्तों आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, हम आपके लिए इतनी कमाल कमाल की वीडियोस डेली पोस्ट करते हैं, तो आपका भी फ़र्ज बनता है कि सबसे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे सिलेक्ट कर ले। इसके बाद दोस्तों आइए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को पता कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके लिए दोस्तों करना क्या है, आपको सबसे पहले आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से फेसबुक एप्लीकेशन ओपन हो जाती है। यहाँ पर दोस्तों आपको ऊपर कॉर्नर में आपकी प्रोफाइल देखने को मिलेगी, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपके सामने यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने मेटा अकाउंट सेंटर देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों पहले ही नंबर पे आपके सामने चेंज पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और जिस भी फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड पता करना चाहते हैं उसके लिए आपको फेसबुक अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको अपना जो करंट पासवर्ड है वो यहाँ पर आपसे मांगा जाता है, यानी कि जो आपका पुराना पासवर्ड है उसे आपसे मांगा जाता है। लेकिन आपको पुराना पासवर्ड तो पता है नहीं, तो कैसे आप अपने फेसबुक अकाउंट के पुराने पासवर्ड को पता करेंगे, आइए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपके फ़ोन के अंदर जो सेटिंग दिया हुआ है इसे आपको ओपन कर लेना है।
सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है। थोड़ा सा स्क्रॉल करते हुए नीचे जैसे ही जाओगे तो यहाँ पर आपके सामने गूगल नाम का एक सेटिंग देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल सर्विसेज का एक ऑप्शन दिया हुआ है, आपको ऑल सर्विसेज के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने ऑटो फिल विथ गूगल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। बस आपको यहाँ पर ऑटो फिल विथ गूगल के ऊपर क्लिक कर देना है। स्टेप को ध्यान से देखना, ध्यान से समझना, तभी आप बहुत ही आसानी से अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को पता कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको गूगल पासवर्ड मैनेजर यहाँ पर देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फेसबुक डॉट कॉम दिया हुआ है, बस आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल की स्क्रीन पर जो भी लॉक लगा हुआ है, पिन लॉक, फिंगरप्रिंट लॉक या फिर पैटर्न लॉक, उसे आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। ठीक है, एंटर करने के बाद कंफर्म कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कंफर्म कर दोगे तो यहाँ पर ऊपर आपकी जो फेसबुक का यूज़र नेम है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और नीचे दोस्तों आपको फेसबुक अकाउंट का जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप बहुत ही आसानी से अपने फेसबुक अकाउंट के जो पासवर्ड है उसे आप पता कर सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर आई के बटन पर क्लिक करके अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को यहीं पर देख सकते हैं, या फिर आप चाहे तो यहाँ पर कॉपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को कॉपी कर सकते हैं और बाद में आप जहाँ चाहे वहाँ फेसबुक अकाउंट को लॉगिन कर सकते हैं। ये था दोस्तों पहला तरीका। अगर ये तरीका आपके फ़ोन के अंदर काम नहीं करता है, इस तरीके से आप अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को पता नहीं कर पाते हैं, तो मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूं जिससे दोस्तों आप 100% अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को पता कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, आपके फ़ोन के अंदर ये जो गूगल क्रोम ब्राउज़र दिया हुआ रहता है ना, इसे आपको ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको ऊपर तीन डॉट दिखाई देगी, आपको इस तीन डॉट के ऊपर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों यहाँ पर सबसे नीचे आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों गूगल पासवर्ड मैनेजर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, बस आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप सेम सेटिंग पर सेम जगह पर पहुंच जाओगे, बस आपको यहाँ पर फेसबुक डॉट कॉम के ऊपर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आपके फ़ोन का स्क्रीन जो भी लॉक लगा हुआ है फ़ोन की स्क्रीन पर, उसे आपको वेरीफाई कर देना है। फिर यहाँ पर आपको सेम जगह पर पहुँचने के बाद दोस्तों आप अपना जो पासवर्ड है उसे आप देख सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप इन दोनों तरीकों से अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को बहुत ही इजीली देख सकते हैं और पता कर सकते हैं। अगर दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को पता कर पाए हैं तो नीचे दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कर देना और हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Good bye and take care.